Hello friends, welcome to my YouTube channel school of knowledge. आज मैं आपके लिए samajik vigyan विषय की पाठ्य योजना लेकर आई हूँ और जिसका प्रकरण है Ashok का साम्राज्य विस्तार। आइए देखते हैं कि इस प्रकरण के लिए पाठ्य योजना कैसे तैयार करेंगे। इसमें हम सबसे पहले लिखते हैं पाठ्य योजना संख्या, फिर लिखेंगे छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका का नाम, उसका लिखते हैं विद्यालय का नाम। विद्यालय का नाम वो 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 विद्यालय होगा जहाँ पे आप प्रशिक्षण कार्य कर रहे होंगे। उसके बाद हम इस तरह से एक टेबल बनाते हैं जिसमें इन छह बिंदुओं को लिखा जाता है। तो जिसमें पहला जो बिंदु होता है वो होता है दिनांक का। दिनांक वो दिनांक होता है जिस दिन आप शिक्षण कार्य करेंगे। दूसरा होता है कक्षा, तो ये कक्षा छः के लिए बना है। विषय हमारा samajik vigyan होगा। उप विषय ये इतिहास के लिए बना हुआ है। चक्र छठा है और अवधि जो है चालीस मिनट की है। ठीक है, उसका नंबर आता है प्रकरण का। तो आज का हमारा प्रकरण है Ashok का साम्राज्य विस्तार। प्रकरण लिखने के बाद नंबर आता है उद्देश्य लिखने का। उद्देश्य दो तरह के दिए जाते हैं। पहला होता है सामान्य उद्देश्य जो कि आपके विषय से संबंधित होता है, और दूसरा होता है विशिष्ट उद्देश्य। आइए देखते हैं कि सामान्य उद्देश्य कौन से हैं। सामान्य उद्देश्य जब भी आप लिखिएगा तो आप अपने विषय को ध्यान में रखते हुए लिखिएगा। अब ये चूंकि सामान्य विज्ञान के लिए है, इतिहास विषय के लिए है, तो आइए देखते हैं कि किस तरह से बनाया गया है ऐसा उद्देश्य। इसमें पहला है छात्रों को अतीत की घटनाओं का ज्ञान कराकर वर्तमान को समझने के सुयोग्य बनाना। दूसरा, छात्रों में कालक्रम के ज्ञान को विकसित करना। तीसरा, छात्रों में देश प्रेम की भावना का विकास करना। चौथा, छात्रों को जीत की घटनाओं से, अतीत की घटनाओं से संबंधित स्थलों के ऐतिहासिक महत्व से परिचित कराना। और पांचवा है छात्रों में इतिहास के प्रति रुचि उत्पन्न करना। तो इसमें क्या देखा आपने कि सामान्य उद्देश्य में हम इतिहास विषय से संबंधित तथ्यों को लिखते हैं। उसके बाद नंबर आता है विशिष्ट उद्देश्य का। विशिष्ट उद्देश्य जो होता है वो आपके प्रकरण से संबंधित होता है। तो हमारा प्रकरण क्या है Ashok, तो अब हम जो भी चीज लिखेंगे Ashok को ध्यान में रख के लिखेंगे। तो विशिष्ट उद्देश्य हमने यहाँ पे देखिए कई तरह के दिए हैं। तो पहला विशिष्ट उद्देश्य है वो है ज्ञानात्मक उद्देश्य। ज्ञानात्मक उद्देश्य के अंतर्गत हम लिखते हैं कि छात्र Ashok के कलिंग युद्ध के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण करने के बारे में जान सकेंगे और छात्र Ashok द्वारा भेजे गए उनके पुत्र महेंद्र तथा पुत्री संघमित्रा के विषय में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। तो ये दो हो गए आपके ज्ञानात्मक उद्देश्य, मतलब उनको अभी जानकारी मिलेगी, ज्ञान प्राप्त होगा किसी चीज का। ठीक है, ज्ञानात्मक उद्देश्य के बाद नंबर आता है बोधात्मक उद्देश्य का। देखिए एक सीक्वेंस में ही होता है। बोधात्मक का क्या मतलब है, जब आपने उनको जानकारी दे दी तो अब आपका फर्ज क्या बनता है कि आप उसे उन्हें उस चीज को अच्छी तरह से अगर उनको समझ में नहीं आ रहा तो समझाएं। तो हमारा जो दूसरा उद्देश्य क्या है, बोधात्मक उद्देश्य, इसके अंतर्गत हम लिखते हैं कि छात्र Ashok द्वारा बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के विषय में जान सकेंगे या उसको समझ सकेंगे, तथा दूसरा है छात्र धर्म के सिद्धांतों को समझ सकेंगे। ठीक है, क्यों बौद्ध प्रचार प्रसार क्यों किया और क्या उसके सिद्धांत है उसके विषय में वो समझ सकेंगे।
उसके बाद तीसरा उद्देश्य होता है क्रियात्मक उद्देश्य। क्रियात्मक उद्देश्य तब उसके अंतर्गत हम क्या होता है, इसमें जो है स्टूडेंट खुद एक्टिविटी करता है, खुद कार्य करता है। तो इसके अंतर्गत हम लिखते हैं कि छात्र Ashok के साम्राज्य विस्तार के बारे में प्रत्यास्मरण कर सके, मतलब वो खुद उसको याद कर सकेंगे। और दूसरा है छात्र Ashok के बौद्ध धर्म के सिद्धांतों को लोगों तक पहुंचाने के लिए एक सभा का आयोजन कर सकेंगे, मतलब एक ग्रुप डिस्कशन कर सकेंगे कि क्या Ashok कहता था, लोगों के बैठ के बैठ के नहीं, एक बैठका होता है, लोग बातचीत करते हैं, तो इस तरह की बात की जा रही है, ठीक है। उसका नंबर आता है सहायक सामग्री का। तो सहायक सामग्री में हम लिखते हैं कि सम्राट Ashok के साम्राज्य विस्तार को दर्शाता है चार्ट पेपर, संकेतक, रोलर बोर्ड, चौक, डस्टर आदि। उसके बाद पूर्व ज्ञान, पूर्व ज्ञान में हम लिखते हैं हर lesson plan के लिए याद रखिएगा कि हमें मान के चलते हैं कि बच्चों को किसी भी प्रकरण की का पूर्व ज्ञान जरूर होता है और उसी पूर्व ज्ञान को हम आधार बनाकर उन्हें उनको नए ज्ञान से जोड़ा जाता है। तो इसमें इसके अंतर्गत हम लिखते हैं कि छात्र सम्राट Ashok के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। उसका नंबर आता है प्रस्तावना प्रश्न का। जब भी आप प्रस्तावना प्रश्न निकालेंगे तो पूर्व ज्ञान की चर्चा होगी, क्योंकि प्रस्तावना प्रश्न जो है पूर्व ज्ञान के आधार पर ही निकाला जाता है और प्रस्तावना के द्वारा हम क्या निकलवाते हैं, प्रकरण निकलवाते हैं बच्चों से। तो इसके लिए बच्चों से बहुत छोटे-छोटे से आसान से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ताकि वो उसका आंसर दे दे। और क्वेश्चन कैसा होता है, वन वर्ड आंसर टाइप का होता है, मतलब कि ऐसा आंसर जो मतलब एक ही शब्द में खत्म हो जाए, ठीक है। तो जैसे मैंने पहला क्वेश्चन पूछा, इस तरह से प्रस्तावना के लिए टेबल बनाते हैं, ठीक है। और इस तरह से तीन कॉलम होता है, क्रम संख्या, छात्र अध्यापक या छात्रिका का, छात्र अध्यापिका कथन और छात्र कथन का, ठीक है। उसके बाद शिक्षिका पहला प्रश्न करती है कि मौर्य वंश की स्थापना किस शासक के द्वारा की गई, तो बच्चे क्या जवाब देंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की गई। उसके बाद हमने क्या किया, जो बच्चों ने जो आंसर दिया था उसी को लेके अब हम नेक्स्ट प्रश्न तैयार करेंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मगध का, मगध का शासक किसे बनाया गया, तो बच्चे क्या आंसर कर देंगे, मगध का शासक बिंदुसार को बनाया गया। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन इस सेकंड आंसर को लेते हुए, ठीक है, इस आंसर को लेके हम नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएंगे कि महाराज बिंदुसार के पुत्र का क्या नाम है था, ठीक है। तो बच्चे क्या जवाब देंगे, बिंदुसार के पुत्र का नाम क्या था, Ashok था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेंगे इस Ashok को लेते हुए कि Ashok, सम्राट Ashok के साम्राज्यवाद विस्तार के बारे में आप क्या जानते हैं, तो बच्चे क्या है अपने अपना संभावित आंसर देंगे। जब संभावित आंसर देंगे तो क्या हो जाएगा, क्वेश्चन समस्यात्मक हो जाएगा। जब समस्यात्मक हो जाएगा तो समझिए कि आपका प्रकरण निकल गया। जब प्रकरण निकल जाएगा तो हम क्या करेंगे, उद्देश्य कथन करेंगे और बच्चों से कहेंगे कि छात्रों, उद्देश्य कथन में इस तरह से हम लिखते हैं, छात्रों आज हम लोग इतिहास विषय के अंतर्गत सम्राट Ashok के साम्राज्यवाद विस्तार के बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। उसके बाद पाठ प्रस्तुतिकरण का नंबर आता है। तो पाठ प्रस्तुतिकरण के लिए इस तरह से टेबल बनाया जाता है जिसमें इस तरह से चार कॉलम बने हुए हैं। पहला कॉलम है क्रम संख्या, दूसरा कॉलम है शिक्षण बिंदु, तीसरा है छात्र अध्यापिका या छात्र अध्यापक कथन और चौथा है छात्र कथन का। ठीक है, तो पहला शिक्षा बिंदु है सम्राट Ashok. तो हम पहला क्या करेंगे, तो कुछ विकासात्मक प्रश्न पूछ लेंगे पढ़ाने से पहले कि अच्छा बताओ बेटा, सम्राट Ashok ने किस युद्ध को जीतने के बाद बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था? तो बच्चे हो सकता है आंसर दे, आंसर नहीं भी दे सकते हैं। ठीक है, सपोज आंसर दे दिया कि कलिंग का युद्ध जीतने के बाद बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेंगे कि सम्राट Ashok के बौद्ध धर्म स्वीकार करने का क्या कारण था? तो बच्चे क्या करेंगे, कारण तो कुछ भी हो सकता है, तो संभावित आंसर देंगे। जब संभावित आंसर होगा तो प्रश्न कैसा हो गया आपका, समस्यात्मक हो गया, यानी कि बच्चे मौन हो जाएंगे। जब बच्चे मौन हो जाएंगे तो आप क्या करेंगे, स्पष्टीकरण देंगे। तब आपके इस प्रश्न का आपको स्पष्टीकरण देना है। ठीक है, स्पष्टीकरण देंगे कि महाराज बिंदुसार की मृत्यु के पश्चात Ashok को मगध का राजा बनाया गया। सम्राट Ashok युद्धप्रिय शासक था। उसने कई राज्यों को जीतकर अपने राज्य में मिला लिया था। अब उसे कलिंग पर विजय करना शेष था। कलिंग युद्ध के दौरान लाखों सैनिक मारे गए, चारों ओर खून की नदियां बहने लगी, जिसे देखकर सम्राट Ashok बहुत ही दुखी हो गए तथा कभी भी युद्ध न करने का प्रण ले लिया। अपने मन की शांति के लिए बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया तथा सभी को सत्य, अहिंसा, दया और प्रेम का संदेश देना शुरू कर दिया। ठीक है, तो ये उन्होंने उनका परिचय था। ठीक है, किस तरह से किया साम्राज्य का विस्तार उन्होंने किस तरह से किया कि सबको दया भाव के साथ रहने, प्रेम से रहने के का विस्तार किया, इस तरह से उन्होंने किया। ठीक है, फिर फिर हम इससे रिलेटेड क्या करेंगे, बोधात्मक प्रश्न पूछेंगे कि कलिंग के युद्ध में क्या हुआ था जिसने Ashok के मन को विचलित कर दिया था। तो बच्चे क्या बताएंगे कि युद्ध में लाखों सैनिक मारे गए थे, जिससे कि खून की नदियां बहने लगी थी और जिसके कारण जो है सम्राट जो है उनका मन विचलित हो गया था। फिर दूसरा क्वेश्चन पूछ लेंगे, Ashok ने मन की शांति के लिए क्या किया? तो Ashok ने मन की शांति के लिए क्या किया, बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया। ठीक है, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है Ashok का साम्राज्य विस्तार। तो इसके अंतर्गत क्या है, इसमें कोई प्रश्न पूछती है किसी का, Ashok किस राज्य का शासक था? तो किस राज्य का था, मगध का शासक था। फिर दूसरा क्वेश्चन कि Ashok के साम्राज्य विस्तार के विषय में आप क्या जानते हैं? तो Ashok, तब ये क्या हो जाएगा, समस्यात्मक हो जाएगा। तब साम्राज्य विस्तार देखिए किस तरह से हुआ था Ashok का, तो इसमें लिखेंगे, शिक्षिका स्पष्टीकरण देती है। कलिंग युद्ध के बाद Ashok का मन अशांत हो गया तथा उसने अपने मन की शांति के लिए महात्मा बुद्ध के पास जाकर बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया। उसने अपना सारा ध्यान लोगों की भलाई तथा बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में लगाया। यात्रियों की सुविधाओं के लिए उसने विश्राम गृह, मरीजों एवं पशुओं के लिए अस्पताल बनवाए। साथ ही राज्य में जगह जगह चट्टानों पर लंबे, सुंदर तथा चमकाए हुए पत्थरों पर बौद्ध धर्म से लिखे संदेशों को खुदवाए और उन्हें हर जगह गड़वा दिए। क्या किया कि पत्थरों पे संदेशों को लिखवाया बौद्ध धर्म को और उन्हें गड़वा दिया, जिसे धम्म के नाम से जाना गया। आगे चल के उसने जीवन के बारे में अपनी प्रजा को सही राह दिखाने के लिए अलग से अधिकारी रखे, जिन्हें धम्म महामात्र के नाम से जाना जाता है। ठीक है, धम्म महामात्र कहते थे उनको।
ये महामात्र गांव-गांव जाकर, नगर-नगर जाकर लोगों को सही व्यवहार करने का तरीका तथा जीवन जीने की कला सिखाते थे। Ashok के द्वारा बताए गए संदेशों को Ashok का धम्म भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये हो गया। इस तरह से उन्होंने अपना जो है राज्य का, साम्राज्य का विस्तार किया था। मारपीट करके नहीं विस्तार किया था, इन्होंने प्रेम भाव और आपसी सद्भावना की दृष्टि से इस तरह के भाव विचारों को रखकर अपना राज्य का, साम्राज्य का विस्तार किया था। ठीक है, फिर इससे रिलेटेड बोधात्मक प्रश्न पूछ लेंगे कि Ashok ने, Ashok ने अपने संदेशों को किस पर खुदवाए थे? तो बच्चे क्या जवाब दे देंगे कि Ashok ने संदेशों को चट्टानों पर खुदवाए थे। ठीक है, फिर दूसरा क्वेश्चन पूछ लिया कि लोगों को जीवन की राह, जीने की सही राह दिखाने के लिए किन अधिकारियों की नियुक्ति की, नियुक्ति की गई? तो किसकी नियुक्ति की गई थी? महामात्रों की नियुक्ति की गई थी। ठीक है, उसका तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा शिक्षण बिंदु है हमारा बौद्ध धर्म का विस्तार। बौद्ध धर्म का विस्तार तो शिक्षक विकासात्मक प्रश्न पहले पूछेगी। अच्छा ये बताइए Ashok के पुत्र तथा पुत्री का क्या नाम था? तो बच्चे जवाब देंगे कि पुत्र का नाम महेंद्र तथा पुत्री का नाम संघमित्रा था। फिर शिक्षिका दूसरा प्रश्न पर करेगी कि Ashok ने बौद्ध धर्म के विस्तार के लिए क्या किया? तो बच्चे जो है संभावित आंसर देंगे। संभावित आंसर देंगे तो क्या हो जाएगा? समस्यात्मक हो जाएगा। जब समस्यात्मक हो जाएगा तो शिक्षिका क्या करेगी? उसका स्पष्टीकरण देगी। क्या स्पष्टीकरण देती है देखिए, Ashok ने Ashok ने अपने पुत्र महेंद्र तथा अपनी पुत्री संघमित्रा को अपने संदेशों के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा। Ashok ने बौद्ध धर्म के सिद्धांतों में एकरूपता लाने के लिए पाटलिपुत्र में एक बड़ी सभा की, जिसे तीसरी बौद्ध सभा भी कहते हैं। इसके अतिरिक्त Ashok ने बौद्ध स्तूपों, धार्मिक स्मारक एवं बौद्ध विहारों, भिक्षुओं के रहने का स्थान का निर्माण कराया। साथ ही साथ पीठ से पीठ सटाकर बैठे हुए चार सिंह, जो कि हमारे राज चिन्ह है, इसे Ashok के सारनाथ स्तंभ से लिया गया है, उसका भी निर्माण करवाया। ठीक है, उसके बाद इससे रिलेटेड बोधात्मक प्रश्न पूछ लेंगे कि तीसरी बौद्ध सभा किसने करवाई थी, तो क्या जवाब हो जाएगा? Ashok ने करवाई थी। फिर दूसरा क्वेश्चन पूछ लेंगे कि हमारा राज चिन्ह पीठ से पीठ सटाकर बैठे हुए चार सिंह को किस स्तंभ से लिया गया है, तो ये क्या आंसर हो जाएगा? सारनाथ स्तंभ से लिया गया है। ठीक है, तो ये सब ये Ashok के धर्म थे। Ashok ने अपने धर्म का प्रचार किया था, तो इसलिए इस तरह की चीजें बनाई गई थी। उसके बाद ये हमारा हो गया प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण के बाद नंबर आता है पाठ पुनरावृत्ति प्रश्न का। तो पुनरावृत्ति में तीन प्रश्न पूछ लेंगे। पहला कि samrat Ashok के बौद्ध धर्म स्वीकार करने का क्या कारण था। दूसरा प्रश्न पूछ लिया, Ashok ने अपने साम्राज्य विस्तार के लिए कौन कौन से कार्य किए। और तीसरा प्रश्न, Ashok ने बौद्ध धर्म का विस्तार एवं प्रचार के लिए क्या क्या किया। ठीक है, तो ये हो गया आपका तीन पुनरावृत्ति प्रश्न हो गए।
उसके बाद लिखते हैं श्यामपट सारांश का नंबर आता है तो श्यामपट सारांश में इस तरह से हम सारांश दे देते हैं कि Ashok का परिचय पहले दे देंगे कि सम्राट बिंदुसार की मृत्यु के पश्चात Ashok को मगध का राजा बनाया गया। Ashok एक चक्रवर्ती राजा था, उसने लगभग सभी राज्यों को जीतकर अपने राज्य में मिला लिया था। कलिंग के युद्ध के दौरान लाखों सैनिक के शव को देखकर उसका मन विचलित हो उठा और युद्ध न करने का प्रण लिया। उसके बाद Ashok तथा बौद्ध धर्म है। Ashok ने अपने मन की शांति के लिए बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया तथा बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में लग गया। Ashok का धर्म का निर्माण करवाया और धार्मिक स्मारक तथा बौद्ध विहारों का निर्माण करवाया। ठीक है, ये करवाया है। ठीक है, उसके बाद गृह कार्य दे देंगे। गृह कार्य में लिख क्वेश्चन दे दिया बच्चों को कि Ashok ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए क्या क्या किया था, उसको याद करके आना है। तो ये हो गया आपका गृह कार्य। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की पाठ्य योजना Ashok का साम्राज्य विस्तार। आपको ये योजना कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि मेरे आगे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। नेक्स्ट वीडियो में आप, मैं आपसे फिर मिलूंगी। Take care, bye.